फ्रेंड्स, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलेगा और यहाँ से आप घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं। और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करेंगे जो स्क्रीन पे दिख रहा है रेड कलर में STAYSAFE40, तो मेरे 20 सब्सक्राइबर को 40% का डिस्काउंट मिलेगा। तो जल्दी करिए और यहाँ से आप घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं। आपको किचन के प्रोडक्ट चाहिए या फिर घर का मेकओवर करना है या फिर आपको खुद के लिए कपड़े वगैरह ख़रीदने हैं, सूट, साड़ी, कुर्ती सब कुछ अवेलेबल है यहाँ पे। और अगर आप ब्यूटी प्रोडक्ट भी ख़रीदना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो यहाँ से आप इंडियन कपड़े, वेस्टर्न कपड़े, साड़ी, सूट जो भी आपको पसंद है सर्च करके ख़रीद सकते हैं। किचन का प्रोडक्ट चाहिए वो भी आप इसमें सर्च करके ख़रीद सकते हैं, या फिर अपने घर का मेकओवर करना है तो वो सारी चीज़ें भी सर्च करके ख़रीद सकते हैं। तो स्टार्टिंग के 20 सब्सक्राइबर को मिलेगा, जो सबसे पहले ऑर्डर करेगा उसको 40% का डिस्काउंट। तो आप लोग देर मत करिए, फटाफट से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करिए, मेरा कूपन कोड यूज़ करके ढेर सारी shopping. Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूं श्वेता और आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी बची हुई नमकीन से पराठा की recipe. यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक कप नमकीन ली है और घर में अक्सर होता है ना, कभी थोड़ी नमकीन बच जाती है, कोई उसे खाता नहीं है, तो उससे भी हम कुछ अलग recipe बना सकते हैं। तो नमकीन को मैंने मिक्सर जार में डाला है और उसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नमकीन हमारी काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है। तो अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ये आप देख सकते हैं इसे मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। और यहाँ पे मैंने एक छोटी प्याज को चॉप किया है, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया। बस इन चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ में इसमें मैं थोड़ा सा नींबू का रस आधा से एक चम्मच के लगभग डालूंगी। जितना खट्टा आपको पसंद हो उस हिसाब से डालिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नींबू का रस डालने से बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मैं काफ़ी अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप घर बैठे शॉपिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, उस पर क्लिक करके आप घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो चलिए अब हम पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है गेहूं का आटा और आटा हमारा सुबह का बचा हुआ था, वही आटा मैं यूज़ कर रही हूँ। और जैसे हम लोग रोटी या पराठा बनाते हैं उतनी बड़ी लोई इसका लेंगे और थोड़ा सा इसे हम बेलेंगे एक पूरी के साइज़ में। तो यहाँ पे मैं इसे बेलना शुरू कर दी हूँ। बहुत ही सिंपल recipe है, बहुत टेस्टी बनती है। इस तरीके से आप पराठा, पूरी या कचौरी भी बना सकते हैं।
तो ये पूरी के शेप की मैंने एक छोटी सी रोटी बना ली है और उसमें ये स्टफिंग को डाल देंगे। स्टफिंग आपको कम ज़्यादा जैसा पसंद हो उस हिसाब से डालिए। स्टफिंग डालने के बाद जैसे हम लोग पराठा बनाते हैं, कोई भी भरवा पराठा, तो उसे अंदर से मतलब ये फीलिंग को पैक करते हैं, बिल्कुल वैसे ही करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से पैक किया है। ऊपर का जो साइड है उसे निकाल देंगे, एक्स्ट्रा जो आटा है उसे निकाल देंगे और उसके बाद हम इसे अच्छे से प्रेस करेंगे और इसे हम बेल लेंगे एक गोले रोटी के शेप में। फ्रेंड्स, इस टाइम पे कोविड बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है, तो आप सबसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप सब बेवजह घर से बाहर ना निकलें, घर में रहें और अपने हाथ को हमेशा धोते रहें, सैनिटाइज़ करते रहें और हमारे गवर्नमेंट के जो भी प्रोटोकॉल है उसे फॉलो ज़रूर करें। और यहाँ पे मेरा पराठा बनके तैयार हो चुका है, तो इसी तरीके से हम दूसरा भी बना लेंगे। और अगर आपके घर में कभी नमकीन बच जाए, अक्सर होता है कि हम लोग मार्केट से लेके आते हैं, कभी पसंद आता है बच्चों को, कभी नहीं आता या कभी बच जाता है, तो उसे हम इस तरीके से पूरी पराठा या कचौरी बना के यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप बनाएंगे, बहुत टेस्टी बनता है। इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सबको ये recipe बहुत पसंद आएगी। और ये आप देख सकते हैं दूसरा पराठा भी हम बस वैसे ही बना लेंगे। और मेरे चैनल पे बहुत सी recipe हैं जो आप सबको बहुत पसंद आएंगी, तो उसे चेक ज़रूर करिएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा playlist भी है, तो वहाँ से जाके आप मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। तो बस सेम वैसे ही हम दूसरा पराठा भी बना लेंगे। और ये आप देख सकते हैं ये भी पराठा हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे फटाफट सेक लेते हैं। तो गैस पे मैंने पहले ही तवा गरम कर दिया था और उस पर मैं ये पराठे को डाल दूँगी। और पराठा डालने के बाद जब एक साइड का सिक जाएगा तो हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। दो से तीन मिनट में एक साइड का आराम से हो जाता है। तो हमने साइड को चेंज कर दिया है और ऊपर से मैं इसमें थोड़ा सा देसी घी लगा के सेक रही हूँ। आपको घी, ऑयल, बटर जो भी पसंद हो वो लगाइए। तो अब हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे और दोनों साइड हम घी लगा के अच्छे से सेक लेंगे। जैसे हम लोग नॉर्मल पराठा सेकते हैं वैसे ही सेकना है। और कभी-कभी ना बहुत ही झटपट कुछ बनाना रहे तो ये recipe भी ट्राई कर सकते हैं। ये बच्चों को भी पसंद आती है, बड़ों को भी पसंद आती है और बनाना इसे बहुत ही आसान है। और जो चीज़ें इसमें यूज़ हुई हैं वो हमेशा हमारे घर में रहती भी हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पराठा हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो बिल्कुल वैसे ही हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। इसे आप हरी चटनी के साथ, दही के साथ या टमाटो केचप के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसे बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है।
तो बस दूसरा पराठा भी हम वैसे ही सेक लेंगे। और ये आप देख सकते हैं, इसे मैंने दोनों साइड घी अच्छे से लगा दिया है और दोनों साइड इसे हम सेक लेंगे। और फ्रेंड्स, रोज़ के खाने से हम लोग बोर हो जाते हैं, तो कभी कुछ अलग ट्राई करना हो या फिर अगर कुछ अलग खाना चाहते हैं तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे पराठा हमारा बिल्कुल तैयार है। इसे मैंने टमाटो केचप के साथ में सर्व किया है। आपको पसंद हो हरी चटनी के साथ में, दही के साथ में, उसके साथ में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये आप देख सकते हैं पराठा हमारा बनके तैयार है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा।